अपने घर पे होंगे खुब मज़े कर रहे होंगे मैं एकदम मस्त हूँ वैसे मैं श्रीती आप सब के साथ आगई हूँ एक और वीडियो लेकर अभी एंड नियू के चैनल से यह वीडियो का टाइडल है जैसे कि आप सब को पता है आज राम नवमी है तो राम नवमी स्पेशल कुछ तो होना चाहिए इसी वज़े से मैं आज यह वीडियो लेकर आई हूँ और वीडियो देखने से पहले विश यू आल वेरी हैपी राम नवमी सब के घर पे तो जंडा लगा ही होगा और वो गाना भी जरूर बचाईएगा वो गाना तो एकदम मज़ेदार है अब सब समझी रहे होंगे कौन से गाने के बारे बात कर रही हूँ हर घर में बसे एक हीना तो चलिए इस वीडियो को फड़ा बिट से देखते हैं और उसके बाद आप सब से मुलाकात करते हैं So guys, let's begin the video क्या आप राम में विश्वास रखते हैं? रिलिजिनस असपेक्स हैं, प्राक्टिकल असपेक्स से पूछ रहा हूँ है आजकर clarify करना पड़ता है क्योंकि राम राज्या तो सब जाते हैं, लेकिन राम की गुण खुद में लाना कोई नहीं चाता है आज हमें पांच ऐसी क्वालिटीज आपके साथ शेयर करनी हैं, जो हमने खुद भगवान राम से सीखी हैं अगर आपको ये practical wisdom अच्छा लगा, तो इस knowledge को और लोगों तक पहुचाने में हमारी help कीजे आज हम ऐसे जमाने में रहते हैं, जहां parents अपने बच्चों को कुछ से दूर boarding schools में भेजते हैं और फिर वही बच्चे अपने parents को बुढ़ापे में वृद्धा श्रम लगता है कि हम हमारे parents के साथ, हमारे बच्चों के साथ connect ही नहीं हो पाते intentions अच्छे होने के बावजूत, उनकी नजर में हम हमेशा villains बन जाते हैं दशरत चाहते थे कि राम राजा बने और राम जानते थे कि दशरत उनके साथ बिना वजे injustice नहीं करेगे लेकिन फिर भी circumstances की वजे से राम को 14 साल वनवास भूगत नपड़ा circumstances, situations, ऐसी चीज़े होती हैं जो अकसर हमारे करीबी लोगों को हमारे स्टोरी में villain बना देती है लेकिन प्रिंस राम को हम भगवान इसलिए कहते हैं क्योंकि उन्होंने अपने पिता को समझने की कोशिश की खुद के नजर ये से तो सब देखते हैं लेकिन दूसरे के perspective से देखने की ताकर सब में नहीं होती है क्या हम राम जैसा अच्छा बेटा या अच्छी बेटी बनने की कोशिश कर सकते हैं वनवास एक metaphor है education होने के बाद हम corporate jungle में निकलते हैं जहां अलग-अलब type के creatures का हमें सामना करना पड़ता है राम एक prince थे लेकिन फिर भी one में उन्हें zero से start करना पड़ा अपने ego को side करके one के प्राणियों से मदद लेनी पड़ी फिर वो चटायो हो, वानर से ना हो या शबरी जब तक हम एक protective जगह में हैं फिर वो हमारा घर हो, college हो या school हम हमारे comfort zone में रहते हैं जैसे अच्छा लगे, वैसे behave करने की सुविधा है लेकिन बाहर की दुनिया में राजगुमार बने गुमना एक दूविदा है, यहाँ survive करने के लिए हम सब को मदद की जरूरत होती है और असली पूरशोत्तम वही है जो janitor से लेकर CEO तक सब को respect के साथ treat करता है क्या हम लोगों को respect देने की कोशिश कर सकते है फ्रेंड्शिप और टॉक्सिक फ्रेंड्शिप में एक ही डिफरेंस होता है कि टॉक्सिक फ्रेंड्शिप सिर्फ एक तरफा होती जो दोस्सिर्फ आपका फायदा लेना चाहते है सुग्रीव ने अपना राज्य अपने भाई से वापस जीतने के लिए मदद मांगी और उसके बदले भगवान राम को लंका तक पहुचाने का वादा किया कहते हैं कि योर नेट्वर्क इस योर नेट्वर्क लेकिन जो नेट्वर्क आपस फेवर जाता है लेकिन जरूरत के समय आपको मदद करने सामने नहीं आता वो नेट्वर्क नेट्वर्क नीए कुछ दोस्ट पारसाइट्स होते हैं जो सिरफ एक तरफा दोस्ती में विश्वर्क सकते हैं क्या हम ऐसे टॉक्सिक दोस्तों की पहचान करना सीख सकते हैं हम सब जानते हैं कि भगवान राम ने सीता को घर लाने के लिए कितने सैक्रिफाइस की कैसे वो नौर्थ इंडिया से लंका तक पहुँचे और फिर उन्होंने वानर सेना की मदद से राम सेतू बनाया अधा सेम टाइम हम यह नहीं भूल सकते कि सीता वाने रावन के मेंटल टॉर्चर को सहा वो पेशिंट रही उन्होंने विश्वास रखा कि भगवान राम किसी भी कीमत पर उन्हें बचाने आएंगे एक पार्टनर्शिप में चाहे वो बिजनेस पार्टनर्शिप हो या एक रोमांटिक पार्टनर्शिप अपने पार्टनर पर विश्वास रखना आधी लड़ाई जीतने जैसा होता है क्या हम राम और सीता जैसा ट्रस्ट हमारी रलेशन्शिप में ला सकते हैं हम डेटिंग अप्स की दुनिया में रहते हैं जहां एक स्वाइप से हमें एक नया पार्टनर मिल सकता है और एक रिलेशन्शिप से दूसरी रिलेशन्शिप में जम्प करना लेकिन भगवान राम हमें एकागरता सिखाता हैं commitment सिखाते हैं सिर्फ romantic commitment नहीं लेकिन हमारे लक्ष के ओर होने वाली commitment भी psychology ने ये प्रूफ किया है कि हमारे mind के अंदर दो minds होते हैं monkey mind और monk mind monkey mind का कोई goal नहीं होता एक tenni से दूसरे tenni बस गूमता रहता है लेकिन कहीं पहुंच नहीं पाता goal goal घूमता रहता है बॉंक पाइंड, adversity में भी काम रहता है panic नहीं करता, solution पर focus करता है अगर हमें life में कुछ भी achieve करना है, कुछ ऐसा कर दिखाना है जो लोगों को inspire करें तो हमें life में एक purpose ढूणना हो उसका पीछा करना होगा, उसे follow करना होगा और यह आसान नहीं commitment, प्यार, purpose, इन सारी चीजों के लिए महनत करनी पड़ती है, तपस्चर्या करनी पड़ती है अनवास जाना पड़ता है लेकिन जो ये काम कर जाता है उसके सामने दुनिया जुकती हाँ, जिस बात पर debate बहुत होती है कि प्रिंस राम जैसा कोई प्रिंस actually भारत में था या नहीं लोग पूछने हैं कि प्रूफ क्या है मुझे लगता है कि भगवान राम को शाश्वत यानि eternal बनाने का एक ही तरीका है कि उनकी qualities को हम हमारी reality में बदले क्योंकि जब मैं हाथ जोड करता हूँ विष्णू के अवतार, भगवान, राम को नमन करता हूँ तो actually मैं मैं उनके इन qualities को नमन करता हूँ प्रार्थना करता हूँ कि मैं राम जैसा बेटा बना राम जैसा लीडर बना और अपनों के लिए कुछ अच्छा कर अगर आपको हमारी बाते अच्छी लगी ancient knowledge को practical बनाने का ये experiment अच्छा लगा तो इस वीडियो को शेर कीजी क्योंकि आप और मैं भगवान नहीं बन सकते लेकिन एक अच्छा इंसान ज़रूर बन सकता है और यहीं important बात आप तक पहुँचाने से मुझे फारा पड़ा तो गाइस ये वीडियो इतनी छोटी थी लेकिन फिर भी इस वीडियो ने बहुत कुछ ही बता गया वह तो फाइफ क्वालिटी जो हमें अपने लाइफ में अप्लिकबल करनी चाहिए और हमें सीखना चाहिए श्री राम से की वह क्वालिटी हम अपने अंदर लाए और वह अप्लिकेबल करें और अच्छा यूमन बीन बने और सबसे बेस्ट चीज जो मुझे इस वीडियो की लगी वह थी कि इनकी क्वालिटी जो जो थी जो उन्होंने मेंचिन किया वह बहुत ही अच्छी थी जैसे कि रिस्पेक्ट यो पैरेंस आपके पैरेंस कोई भी डिशिजन लेते हैं वह कभी गलत नहीं ह होता है वह हमारे अच्छी के लिए ही लिया जाता है इंपोर्टेंस ऑफ कॉर्पोरेशन कि हमें सबको साथ लेकर चलना चाहिए हम किसी को पीछे चोड़ के या किसी को होदा ना नीची करके हम आगे ना बढ़े तो यह बहुत अच्छी बात है और हमें यह सब चीज अपन अपने पार्टनर पर चाहिए वो अपनी कलीग हो अपने लव रिलेशन हो या रोमैंटिक वन हो या जो भी हो अपने पार्टनर पर ट्रस्ट हमीशा बनाए रखना चाहिए जो कि आज कल के जेनरेशन में मैं बोलूं कि बहुत ही कम देखने को मिलता है यह चीज साथ ही रहे पिछ में जो डिफरेंज से वो सबको आना बहुत जरूरी है आजकल रियल फ्रेंशिप मिलता कहां है मैक्सिमम जो भी दोस्ती यारी है यार सब टॉक्सिक ही है सब अपना फाइदा ही देखते है अपना फाइदा देखते हैं और निकलते बनते हैं ऐसे तो मेरे साथ बहुत हुआ है मैंने यह चीज बहुत फेस किया है अब ऐसे ही किया है just have a small circle of friends and उससे जाधा नहीं है और साथ ही follow your love तो जो है कि commitment अपना commitment बनाये रखे and विश्वाश रखे वही है जो दो तरीके के minds monkey mind and monk mind मेरा तो हला कि monkey mind भी है और monk mind भी है मैं बोलूँगी क्योंकि इदर अधर उचलकूद करने वाला दिमाग शांत नहीं रहता है कभी-कभी वह शांत रहता है patience रहता है and situations को मैं अच्छे तरीके से कभी-कभी handle करें वह कभी-कभी होता है हमेशा नहीं वैसे भगवान श्री राम को eternal रखने के लिए हमें उनके qualities अपने life में लानी बहुत जरूरी है ताकि एक हमें अच्छी human being बन सके और ये वीडियो आज के दिन पर लाना बहुत ही amazing था मेरे लिए अच्छा लगा वैसे आप सबने आज राम नाम ये अच्छे से मनाया होगा अपने घरों पे और कुप सरे enjoy के होगा बड़े बड़े डीजे लगा के मस्त हर घर में बस एक ही नाम एक ही नारा गुझेगा भारत का बच्चा बच्चा जे जे श्री राम बोलेगा क्यों नहीं बोलेगा भाई जरूर से बोलेगा so wish you all once again a very happy राम नामी and चलिए अगर आप सबको ये वीडियो पसंद आया है तो जरूर से इस वीडियो को एक like दे दीजेगा चानल पे नए है तो चानल को subscribe कर लीजेगा साथ ही bell icon को press करना ना भूले ताकि आप सबको मेरी व सुरे अवास को गाने वाली अवास को mute कर लीजेगा क्योंकि बहुत खराब गाती हो यार and इस वीडियो का link साथ ही मेरे instagram आईडिया आप सबको description में मिल जाएगा तो जरूर से जागी मुझे instagram पे follow कर ले साथ ही इस वीडियो को भी देख ले and अगर आप सबके पास कोई recommendation है आप सबसे अगले वीडियो में तो जरूर से मुझे comment section पर बताए या कोई suggestion है तो comment section पर जरूर से बताए मुझे मिलती हूँ आप सबसे अगले वीडियो में till then take care and bye bye